जैसा कि 79,000 प्रात्मिक सिक्षक भरती में चयनित बीयड अभ्यर्थियों का जो मामला है वह 11 अगस्त को सुप्रीम कोट के व्यादिश के अनुशार लगातार गंभीर होता जा रहा है जिहां तरह तरह की प्रतिदिन याचिकाएं पढ़ती जा रही हैं बीयड के खिलाप अभी एक क्लिरिफिकेशन की याचिका पड़ी थी उससे निपटने की बीयड चैनित जो 60,000 के हैं वो तैयारी कर रहे थे लेकिन कल फिर अपडेट आ गई कि सिक्षा मित्रों ने भी एक याचिका डाल दी जिसमें 69,000 सिक्षक भरती से बीयड बाहर करने की मांग की गई है और उनकी याचिकी सिक्षा मित्रों की कट आफ को कम करते हुए उनकी निपटी की मांग की गई है तो उसकी भी जल सुनवाई होगी तो लगाता जो 69,000 बीयड चैनित सिक्षक हैं उनकी मुसीबितें बढ़ रहे हैं और यही कारण रहा कि कल डी जी साहाब से अभ्यरतियों में जो निउक्त बीयड योगताधारी सिक्षक हैं उनको ब्रिज कोर्स कराया जाए ततकाल यह आपर मांग रखी गई है जिसको लेकर डी जी साहब की तरफ से यह स्पस्ट किया गिया है कि उन्होंने सासन को पत्र लिख दिया है जो दिशा निर्देस आएंगे उसकी आध अधार पर कारे होगा केवल इसतना असवासन डीजी साहाब की तरफ से इन पता दिकारियों को देखने को मिला है तो कुछ खास असवासन नहीं मिला है लेकिन इतना है तो देखिए कब तक यहांपर ब्रिज कोर्स होता है पहले तो ब्रिज कोर्स एक मुसीबत है तो कि NCT ने इस कोर्स को कराने के लिए कोई पाट करम से ले बस कोई भी कुछ भी नहीं बताया है कुछ नहीं जारी किया है बस कह दिया है कि 6 मेने का ब्रिज कोर्स होना है तो किस आधार पर होना है कैसे होना है ये सरकार जो हैं राज सरकार हैं इनको भी कुछ किलियर नहीं है और यही का बेल को सब्सक्राइब कर लें